So Hello and Welcome You All I am Ruhi from Mahajan Trader So guys, आज हम बात करेगे IEX के बारे में IEX Indian Energy Exchange इसका पुरा नाम है और guys यहाँ पर इस वीडियो में आपको टोटल फूल अपडेट मिलने वाली है As a long term के basis पर आपको क्या करना चाहिए और सोमवार के दिन क्या आप प्लान कर रहे हो इसमें ट्रेट का तो लेवल साब के लिए मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो सोमवार को जड़ा संबल कर रहना तो क्यों रहना है संबल कर वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ और guys खरीदने से पहले वीडियो को पूरा देखो shareholders गलती मत करना तो क्या गलती नहीं करना है वो भी आज इस वीडियो में आपको पता जाने वाला है तो guys यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करू उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल महाजन ट्रेडर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना फोर शेर्स के अपडेट्स के लिए शेर्स की लेटिस न्यूस के लिए तो guys करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं आई-एक्स के उपर तो guys बात करेंगे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बारे में आई-एक्स इसका शॉर्ट फॉर्म है और देखा जाए तो स्टाउक ने आज क्लोजिंग दी है दो सो तेवीस रुपे दस पैसे के प्राइस पे स्टाउक ने आज दी है क्लोजिंग पेथीस पैसे तक की ही बड़त देखने को बिलिए एक अच्छी बड़त के बाद स्टाउक थम गया तो आज ए थमा हुआ था बटी इसके जो लेवल्स है वो थोड़े हमें समझना चाहिए तो guys चलते हैं मंडे के लेवल्स पे सिंपल सा अनालिसस था यहाँ पर जब भी काफी स्टाउक में आपने देखा होगा मॉर्निंग में स्टाउक बढ़ तो जाते हैं बट फिर से वो गिरने लग जाते हैं तो इसका कारण क्या है इसका मेन रीजन सीधा सा है guys देख सकते हो यहाँ से स्टाउक यह में बात कर रहा हूँ फर्सो के दिन की यहाँ से स्टाउक एक जंप लगाया फिर स्टाउक नीचा है फिर साइड़ बेस चलना रगया आज मॉर्निंग में क्या हुआ आज मॉर्निंग में आप देखो तो stock ने सीधा gap up opening यहाँ पर आच हुई है और यहाँ से सीधा उपर गया फिर उपर गया और यहाँ से नीचा आया तो gap fill इसने कर दिया है तो यहाँ पर यह मैं ही नहीं बूल रहा हूँ community sentiments के आकड़े भी देखोंगे तो कही न कही आपको negative न जराएगे और यहाँ पर ज्यादा selling हो सकते है ज्यादा नहीं कह सकते है बट यहाँ पर कही न कही इस gap को fill किया है तो इस gap को fill up करने भी यह नीचे के वर आ सकता है तो guys possible है यहाँ पर से तो यह नीचे आ गया है तो gap down होना तो लाजमी है सीधा gap down होने वाला है यहाँ पर मंडे के दिन अगर इस level को break कर देता है 221 रुपे के level को जहां से support लेके उपर गया था उसी level को अगर ब्रेक कर देंगा तो यहाँ पर stock सीधा कुन से level तक आ सकता है गए 216 के आसपा stock support लेके फिर उपर जाने की कोशिश रिसकी रहने वाली है तो यह जो level है इनमें आपको मंडे के दिन थोड़ा संबल कर रहना पड़ सकता है आप अगर trade प्लान करना ही चाते हो तो हो गया है unfortunately अगर उपर की और break out मिल जाता है तो यह उपर की और एक अच्छा momentum आ सकता है और guys वही अगर as a long term के basis पे हमने काफी time पहले बताया भी था आपके साथ मैंने levels share भी किये थे उन share के basis पे मैंने clearly बोला था कि stock किर सकता है तो गिरावट मैंने case ही गही थी आप देख सकते हो इन levels पे consolidate करके support लेके अज stock में उपर की और का momentum आया ओके फिर momentum के बाद stock यहाँ से rejection लेके नीचे आता हो अज़रा रहता हो सकता है हम इस level को भी मान सकते हैं यहाँ पर भी मैं trade line खीज सकता हो but even a target basis पे उपर का level है हमारा यहाँ से मान लीचे एक rejection आया है stock नीचा आया फिर उपर गया फिर नीचा आया फिर उपर गया फिर यहाँ पर sideways momentum आया और यहाँ पर मैंने यहाँ पर as a long term के basis पे हमारा target तो 380 रुपे का है और बाइंग के लिए हो कह सकते हैं जित्ता आपकी customer stock मिले उसके इसाब से आप खरीच सकते हो जैसे ही stock गिरता है आप बाइंग के और चाल सकते हो बढ़ते हैं अब आगे और देखें तो इसके market cap को तो market cap तगड़ा है 19.99000 करोड का market cap है जो इसे एक mid cap stock की category में लाके रखता है 70.81 का stock का P ratio है dividend stock देता है 0.67% का open हुआ था एशियर 226 रुपे पे हाई भी 226 रुपे 20 पेसे का था और low 222 रुपे 45 पेसे का दिखाई देतेगा वही अगर देखोंगे तो 52X का high क्या कहता है 308 रुपे 166 पेसे का जैसे के मैंने बूला target है हमारा उपर की और का 107 रुपे 22 पेसे का low है price performance में upside down से इस week का तो minus में ही आपको दिखेगा आप देख सकते हो जिरो point 62% minus में है आला कि one month का यहाँ पर plus में है यहाँ पर अगर volumes देखे तो volumes आज घटे है 59 लाग के आसपास का ट्रेड बिली उता और 23 लाग का ही community delivery है community sentiments के आगड़ों में यहाँ पर देख सकते होगा selling के लिए 32% यहाँ पर recommendations है और देखा जाए buying के लिए 64 की recommendations है और 4% holding के लिए तो यहाँ पर थोड़ा संबल के रहना पड़ना तो guys यहाँ पर IEX को लेकर काफी कुछ बाते हमने कर लिए और I hope आपको यह वीडियो अच subscribe करो thank you